दोस्तों यदि आप अपने बैडलक से, दुरभाग्य से, फिजिकल प्राबलम से, मेंटल स्ट्रेस से, डिप्रेशन से, फाइनिशल लॉसों से, धन की हानी से, करजे से, घर के कले कले से परिशान हैं और इन सभी समस्याओं से मुक्ती चाहते हैं, तो आज मैं आपको देशी घी के कुछ चमतकारी कुपाई बता रहा हूँ, जिनको करने से आपको सौभग्य की प्राप्ती हो सकती है, मालक्ष्मी की करपा प्राप्त हो सकती है, आए जल्दी से जानते हैं कुछ सरल सी रेमेडीज जो की घर घर में मिलने वाले देशी घी से स सबसे पहला रात के समय शिवलिंग के समक्ष शुद्द देशी घी का दीपक जलाने से भोलेनात की विशिश करपा प्राप्त होती है, बैडलक से दुरभग्य से फानेशल लौसों से मुक्ति मिलती है, दूसरा उपाय, शिवलिंग का शुद्द देशी घी से अभिशेक कर सबी प्रकार की ला इलाज बिमारियों से, शारिरिक कस्टों से, कैंसर, डाइबिटीज जैसी बिमारियों से मुक्ति मिलती है, सुख सम्रद्दी प्राप्त होती है, तीसरा सुबह शाम घर में पूजा स्थान पर शुद्द देशी घी का दीपक जलाने से घर की जितनी भी नेगिटिविटी होती है, नकारतमकता होती है, वो खत्मोती, घर के सदस्यों की तरक्की होती है, चौथा, महिने में एक बार शुद्द देशी घी का दान, जरतमंद को अवश्य करें, मंदिर की अंदर कर सकते हैं, जहां खंड जोत जलती है, निश्यत तोर पे, इस उपा रात को सोने से पहले अपने घर के किचन में बहुत इंपोर्टेंट उपा है, सुन लीजी, रात को सोने से पहले अपने घर के किचन में, रसोई में, शुद्द देशी घी का दिपक जला के रख दीजी, निश्यत तोर पो इस देशी घी के दिपक से, आपके घर में रोज ह होती चिक-चिक से मुक्ति मिलती है तो सरल से देशी घी के उपा हैं रेमेडीज हैं जिनको अपना कर आप अपने जीवन में ला सकते हैं सवभग